Hello guys, welcome to my YouTube channel, Extremaritik इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Angel 1 में Intraday Charge आप कैसे देखेंगे कितना आपको Intraday Charges लगता है Angel 1 में उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे YouTube चेनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा, विल्क आइकन को प्रेस कर लीजेगा अगर आपने Angel 1 में अभी तक अपना आकाउंट ओपन नहीं किया होगा, तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, अगर आप डिस्क्रिप्शन के लिंक का यूज करके अपना आकाउंट ओपन करेंगे, तो आपको 500 की जगह 1000 रुपीज बोनस मिलेगा, अब जैसे आप लोग Angel 1 आकाउंट अपना ओपन करेंगे, आप इस टाइप का इंटरफेस देख पाएंगे, मैं आपको अपने चार्जिस के बारे में बता देता हूँ, ट्रेड्स अब यहां पर मैं, लास्ट जीस्ट का देख लेता हूँ, अपलाइी पर मैं क्लिक करूँगा तो यहां पर लास्ट जीस्ट मन्त का आप देख सकते, अगर आप इंवेस्मेंट करतें तो उतनी जदने आपको चार्जिस नहीं लगेंगे other charges में आप यहां पर देख सकते कि monthly account maintenance का charges मुझे लगा यहां पर बाकी profit and loss में में जाता हूँ यहां पर आपको better तरीके समझ में आ जाएगा and यहां पर मैं F23 इससे पहले भी मैंने आपको intraday charges के बारे में बदाया था कि जैसे देखिए कि यहां पर मैंने कितनी quantity में काम किया हूँ सिर्फ एक lot में काम किया हूँ bank nifty के intraday के लिए और charges मुझे देना पड़ा 68 rupees तो अगर मैं आपको मोटा मोटी और छोटा छोटी बताऊँ तो minimum आपको charges लगेगा वो लगेगा buy करने का एक lot का 20 rupees और maximum आपको उसी में 50 से 60 रुपे लग सकता है minimum आपको 20 रुपे लगेगा और maximum आपको पर lot को 70 रुपे charges लग सकता है तो इस तरीके से आप लोग समझगे हो कि minimum आपको 20 रुपे लगेगा maximum आपको 70 रुपीस लगेगा तो टॉपीक इसकबर मिलते है नेक्स्ट वीडियो में जय मातादी